क्वाड्रिलेटरल चैप्टर हम लोगों का चल रहा है और उसमें हमने अभी स्पेसिफिकली हमारा जो सब टॉपिक है पैरेललोग्राम उसको स्टार्ट किया है। तो अभी 8.1 एक्सरसाइज का जो क्वेश्चन नंबर 10 है वहाँ से चीज़ों को स्टार्ट करते हैं, शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या बोला जा रहा है इस सवाल में। बड़ा ही प्यारा सा सवाल है। देखो, हमेशा अपनी पहली अप्रोच ये रखो कि चीज़ों का गिवन आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो गिवन आपके पास ये हो सकता है कि quadrilateral A B C D is a parallelogram, ठीक है, ये जानकारी आप लोगों के पास है, है ना, तो ये हम लोगों ने लिख दी। अब उसके बाद ये बोल रहा है कि A P and C Q are perpendicular from vertices A and C on diagonal B D. अब देखो, इतनी बड़ी लाइन लिखी है, अननेसेसरी, इतनी बड़ी लाइन को आपको नहीं लिखना है, आपको अपने गिवन डेटा को शॉर्ट में करना है, ठीक है, बराबर, आपको अपने गिवन डेटा को शॉर्ट में फिनिश करना है। इतना लंबा चौड़ा प्रवचन सुनने का, देखने का समय किसी के पास नहीं है। तो यहाँ पे आप क्या लिख सकते हैं कि ए पी परपेंडिकुलर है, तो आप यहाँ पे लिख सकते हो कि सेग ए पी परपेंडिकुलर टू, ठीक है, किसके, डायगोनल बी डी। ये इस तरीके से डायगोनल की पूरी स्पेलिंग लिख देना। वैसे ही आप लोगों के पास जो सेग सी क्यू है ये परपेंडिकुलर है डायगोनल बी डी के, यानी कि जो भी लंबे लंबे प्रवचन लिखे होते हैं उन लंबे लंबे प्रवचनों को इस तरीके से आपको शॉर्ट में लिखना है। अब आगे बोल रहा है शो that, मतलब क्वेश्चन आप लोगों के टू प्रूव वाला है। इसमें देखो दो पार्ट्स आपको प्रूव करने हैं। पहला पार्ट आपको ये प्रूव करना है कि triangle A P B congruent होगा ट्रायंगल सी क्यू डी के, और दूसरा पार्ट आपको ये प्रूव करना है कि ए पी इक्वल टू होगी सी क्यू के, बराबर। ये दो चीज़ें आपको यहाँ पे प्रूव करनी है। तो A P equal to C Q होगा, इसको तो तुम छोड़ ही दो, फालतू का टाइम पास, ठीक है, ये तो हम बाद में भी देख लेंगे कि ये A P equal to C Q हम कैसे प्रूव करें। The main problem here is कि आपको जो दो ट्रायंगल है ए पी बी, ठीक है, ये नीचे वाला ट्रायंगल ए पी बी कहाँ गया आप लोगों का, एक मिनट, हाँ, ये जो नीचे वाला ट्रायंगल है ए पी बी, ये वाला ट्रायंगल, ये देखो ये वाला ट्रायंगल, ये वाला है ना, ये वाला ट्रायंगल, डन। और उसी के ऊपर में जो दूसरा ट्रायंगल है सी क्यू डी, यानी कि ये रेड जो मैं मार्क कर रही हूँ ये वाला ट्रायंगल, इन दोनों ट्रायंगल्स को बेसिकली आपको क्या करना है, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है। कैसे करेंगे इनको कॉन्ग्रुएंट प्रूफ, बड़ी अड़चन है? नहीं, बिल्कुल नहीं है, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, बट how, कैसे? तो सबसे पहले ये बात तो हमको अच्छे से पता है कि कोई भी फिगर अगर आपको पैरेललोग्राम दिया होता है कि ये फलाना फिगर एक पैरेललोग्राम है, तुरंत तुम्हारे दिमाग में ख्याल आना चाहिए कि अच्छा इसकी जो साइड्स हैं वो पैरेलल होंगी, और अगर साइड्स पैरेलल होंगी तो वहाँ पर हम लोग अल्टरनेट एंगल वाला कंसेप्ट लगा सकते हैं। तो अल्टरनेट एंगल वाला कंसेप्ट ताकि मैं लगा सकूँ, ठीक है, अल्टरनेट एंगल वाला कंसेप्ट ताकि मैं लगा सकूँ, तो इसके लिए मैंने क्या किया, ये वाली साइड ली डीसी और नीचे वाली साइड ली मैंने ए बी, बराबर मैंने डीसी और ए बी ये दोनों साइड्स ली, ठीक है, ये क्योंकि अपोजिट साइड्स है, पैरेलल होंगी। और मैंने मेरे ये बी डी को, पर्पल कलर वाले को ट्रांसवर्सल कहा। तो क्या मैं ऐसा कर सकती हूँ? बिल्कुल कर सकते हो। यहाँ पे लिखेंगे कि सेग डीसी पैरेलल है नीचे वाले सेग ए बी के, ठीक है, and B D is a transversal. B D हम लोगों का बेसिकली क्या है, ट्रांसवर्सल है। तो तुरंत तुम्हारे दिमाग की घंटी बजनी चाहिए कि यहाँ पे अल्टरनेट एंगल का कंसेप्ट लगाया जा सकता है और अल्टरनेट एंगल का कंसेप्ट यहाँ पे लगा डालो। तुरंत आपके दिमाग में ये ख्याल आना चाहिए, है ना। तो कौन होंगे यहाँ पे अल्टरनेट एंगल? अगर मैं इसको नाम दे दूँ, ये इस वाले को अगर मैं नाम दे दूँ तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा आपका एंगल वन, और इसको अगर मैं नाम दे दूँ तो ये बन जाएगा आपका एंगल टू। यानी कि यहाँ लिखा जा सकता है कि एंगल वन कॉन्ग्रुएंट है एंगल टू के, और इसका रीज़न है अल्टरनेट एंगल। मैं जानती हूँ कि मुझको आगे जब ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना होगा तो मुझे इसकी नीड पड़ेगी, है ना, इसीलिए मैंने इसको इक्वेशन नंबर वन दे दिया। अब मुझको दो ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने के लिए बोले गए हैं। कौन से दो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूव करने हैं? एक करना है in triangle A P B, और जो आपको दूसरा ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट करना है that is C Q D. अब आप अपना पूरा दिमाग लगाइए कि ट्रायंगल ए पी बी को और ट्रायंगल सी क्यू डी को आप कैसे कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर सकते हैं। इसके लिए मैं क्या कर रही हूँ, उन दोनों ट्रायंगल को मैं रीड्रॉ कर रही हूँ, ठीक है। ए पी बी कैसा दिखता है देखो, यहाँ पे नीचे में ए बी होता है, यहाँ नीचे में ए बी होता है, यहाँ से परपेंडिकुलर वाला पॉइंट गया है पी, और ये पी फिर ज्वाइन हो गया है जाके बी से। यहाँ पर 90 डिग्री बना हुआ है और इस वाले एंगल को हमने डायग्राम में क्या नाम दिया है, टू। तो ये है आपका ट्रायंगल ए पी बी। वैसे ही ट्रायंगल सी क्यू डी आपका कैसा दिखता है, यहाँ पॉइंट सी है, यहाँ पॉइंट डी है, यहाँ से आपने एक ऐसी लाइन खींची है और यहाँ से आपका एक परपेंडिकुलर जैसा कुछ ड्रॉप हुआ है, है ना। ज़्यादा एग्जैक्टली वैसा हूबहू फिगर नहीं बना रही हूँ, बट लगभग रफ एस्टिमेट। ये वाले एंगल को आपने एंगल वन दिया। तो बेसिकली आपको इन दोनों ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है। पहला चीज़ तो देखते बराबर प्रूफ हो गई कि एंगल वन कॉन्ग्रुएंट है एंगल टू के, और इसका रीज़न आप दे सकते हो फ्रॉम वन। हमने प्रूव किया है ना कि वो दोनों अल्टरनेट हैं।
वैसे ही आप ये प्रूव कर सकते हो कि आपके पास angle one congruent to angle two के अलावा angle P congruent to angle D है, क्योंकि दोनों के दोनों कितने डिग्री के हैं? 90 डिग्री के। वाई 90 डिग्री? परपेंडिकुलर ड्रॉप हुआ है ना। अब इसके अलावा और क्या आपके पास है, आप वो सोचो। तो देखो आपके दिमाग में पैरेललोग्राम सुनते बराबर तुरंत चीज़ें आनी चाहिए, opposite angles are equal. But madam क्या यहाँ पे अपोजिट एंगल का कोई कंसेप्ट लगेगा? मैक्सिमम लोगों को लगेगा कि मैडम ए बराबर सी लिख दो आप तो, कि ये वाला जो एंगल ए है और ये वाला जो एंगल सी है इक्वल दे दो। यार मैं दे सकती हूँ angle A equal to angle C, but जो ट्रायंगल हमको कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है उसमें एंगल ए आधा आ रहा है। कंप्लीट एंगल ए तो इसको कहते हैं पूरे पीछे तक, बट जिस ट्रायंगल को तुम्हें कॉन्ग्रुएंट प्रूव करना है उसमें तो एंगल ए से भी तू सा है, तो इतनों से एंगल के लिए प्रॉपर्टी नहीं लगती है, प्रॉपर्टी पूरे एंगल ए के लिए लगती है। तो अपोजिट एंगल का कंसेप्ट यहाँ यूज नहीं कर सकते। दूसरा दिमाग चलाओ, नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या होती है पैरेललोग्राम की? अपोजिट साइड्स आर इक्वल. क्या ये यहाँ यूज की जा सकती है? बिल्कुल। ए बी क्या है? पैरेललोग्राम की साइड है। डी सी क्या है? पैरेललोग्राम की साइड है। तो यानी कि ये वाला ए बी और ये वाला डी सी आपका इक्वल होगा। यहाँ रीज़न होगा seg A B congruent to seg D C, और इसका हम रीज़न देंगे opposite sides of a parallelogram. ठीक है, तो जिन लोगों को ये लग रहा था कि अपोजिट एंगल्स वाला कंसेप्ट यहाँ पे आप यूज़ करोगे, नहीं, यहाँ पे अपोजिट एंगल्स वाला कंसेप्ट यूज़ नहीं होगा, क्योंकि डायग्राम में जो एंगल ए है हमारे ट्रायंगल में वो एंगल ए अलग है और पैरेललोग्राम में जो एंगल ए है वो अलग है। ट्रायंगल वाला एंगल ए छोटा है और पैरेललोग्राम वाला एंगल ए बड़ा है। ठीक है, तो देयरफॉर आपके पास जो ट्रायंगल है ए पी बी ये कॉन्ग्रुएंट हो गया है किस चीज़ के, आपके दूसरा वाला ट्रायंगल सी क्यू डी के। हाँ, अब हमें ये बात करनी है कि कौन से टेस्ट से कॉन्ग्रुएंट हुआ। दो एंगल हैं और एक साइड है, तो ये हो गया आपका ए ए एस टेस्ट। ये तो हमको प्रूफ करना था, तो यही हम लोगों का बेसिकली प्रूफ है पार्ट वन। ये हमको प्रूफ करना था और ये हम लोगों ने प्रूफ कर लिया। बट इसको प्रूव करने के अलावा तुमको ये भी प्रूव करना है कि ए पी कॉन्ग्रुएंट होगी या फिर इक्वल होगी सी क्यू के, जो कि बिल्कुल कठिन काम नहीं है। अगर ये दोनों ट्रायंगल आपके कॉन्ग्रुएंट आ गए हैं तो आप इसमें सी पी सी टी लगा दो। ए पी क्या, तुम तो बी पी इक्वल टू वो भी दिखा सकते हो, है ना, बी पी वाला भी दिखा सकते हो तुम तो, ऐसा थोड़ी ना है। अच्छा रुको, मेरे से एक मिस्टेक हो गई है, यहाँ पे ये क्यू पॉइंट है तो यहाँ पे एंगल डी नहीं, यहाँ पे एंगल क्यू आएगा, ठीक है। तो अगर ये दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हैं तो तुम लिख सकते हो कि सेक ए पी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा सेक सी क्यू के, और इसका रीज़न यहाँ दे सकते हो सी पी सी टी। और यही चीज़ तो आपको प्रूव करनी थी कि ए पी इक्वल टू आ जाए सी क्यू, जो कि हमने प्रूव कर दी। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन के जो दोनों पार्ट्स हैं ये हम लोगों के प्रूव हो गए हैं। फिलहाल इस डिस्कशन को अभी यहाँ पे रोक।